हेलो साथियों, welcome to Exampur. हमें Exampur कलम से क्रांति, मैं विकास स्वागत करता हूं आपका अपने परिवार Exampur में। तो आप सभी तैयार हो जाइए आज की क्लास के लिए और आप सभी करेंगे आज रिवीजन। तो SSC, GD, MTS सबके लिए आपका रिवीजन बेहतर तरीके से चल रहा है। तो चलिए आज के क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग और आज के क्वेश्चन से क्लास की शुरुआत करते हैं। जल्दी से आप सभी जुड़ जाएंगे और आज के पहले क्वेश्चन पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन का जवाब कितने लोग बिल्कुल सही करके दिखाते हैं ये देखना है। चलिए ये क्वेश्चन रहा आपके स्क्रीन पे, इसको बनाइएगा और बताइएगा इसका जवाब क्या पॉसिबल है। जल्दी से इस क्वेश्चन को आप सभी करेंगे और मुझे बताएंगे इसका जवाब क्या पॉसिबल है। Good morning, good morning all of you. जल्दी से क्लास को आप सभी शेयर कर देंगे और क्लास में सभी लोग जुड़ जाएंगे। इस क्वेश्चन को बनाएंगे और इसका जवाब क्या होगा ये आप मुझे बताएंगे, ठीक है। फटाफट से क्लास में सभी लोग जुड़ जाइए, जल्दी से सभी आ जाएंगे। पेन और कॉपी लेकर के बिल्कुल तैयार हो जाइए और इस क्वेश्चन को लगाइए, इसका जवाब क्या होगा ये मुझे कमेंट करके आप मुझे बताइए। एक पुरुष, एक महिला तथा एक बच्चा किसी काम को क्रमशः तीन, चार तथा बारह दिन में करते हैं। काम को एक बटे चार दिन में खत्म करने के लिए एक पुरुष तथा एक महिला के साथ कितने लड़के अनिवार्य रूप से लगाए जाएंगे ये आपको बताना है। अब इस प्रश्न को आप कैसे करेंगे ये मुझे बताइए। देखिए, एक पुरुष, एक महिला तथा एक बच्चा किसी काम को तीन, चार और बारह दिन में करते हैं। तीन, चार और बारह दिन में करते हैं। तो आपको पता है कि एक पुरुष, एक महिला और एक बच्चा, एक पुरुष करेगा तो तीन दिन में काम पूरा कर देगा, एक बच्चा करेगा तो चार दिन में पूरा कर देगा, एक औरत करेगी तो चार दिन में, एक बच्चा करेगा तो बारह दिन में पूरा करेगा। एलसीएम लेंगे तो कितना होगा, बारह हो जाएगा टोटल वर्क। टोटल वर्क आपका क्या हो गया, बारह, तीन चौका बारह, चार तीन बारह और बारह एकम बारह, यानी आदमी की क्षमता हो गई चार, औरत की क्षमता हो गई तीन और बच्चा की क्षमता हो गई वन। अब इसी काम को एक बटे चार दिन में करना है तो आपको पता है कि वर्क बराबर क्या होता है, एफिशिएंसी और इनटू में टाइम। वर्क कितना है बारह, टाइम कितना लेना है एक बटे चार दिन, एक बटे चार दिन। क्षमता किसकी, तो जो इस काम को करेगा उसकी क्षमता यहाँ पे लिखेंगे। अब इस काम को कर कौन रहा है, इस काम को दिया हुआ है कि एक पुरुष, एक महिला और कितने बच्चे को लिया जाए, तो हमने एक्स बच्चे को ले लिया कि एक्स बच्चे को लेंगे, तो यहाँ पे किसको लेंगे, एक पुरुष, एक मैन, एक औरत, एक वन वुमेन हो जाएगा, वन क्या हो गया वुमेन। और कितने बच्चे को, तो एक्स बच्चे को हमने लिया एक्स चाइल्ड को। एक पुरुष चार काम करेंगे तो चार काम होगा यहाँ पे, एक औरत तीन काम करेगी तो तीन काम होगा यहाँ पे, एक बच्चा एक काम करेगा तो एक्स बच्चा कितना करेगा, एक्स, चार तीन सात, सात, और प्लस में क्या हो गया एक्स, चार तीन सात, सात प्लस में एक्स, ये हो गया सात चौका अट्ठाईस, बारह चौका क्या हो गया अड़तालीस हो गया, बारह चौका कितना हो जाएगा अड़तालीस हो जाएगा, अड़तालीस। अब बराबर में क्या हो जाएगा सेवन, अब प्लस में एक्स, एक्स बराबर क्या हो गया फोर्टी वन, यानी इकतालीस आपका क्या हो गया सही जवाब हो गया। तो इस क्वेश्चन का जवाब क्या होगा फोर्टी वन आपका बिल्कुल सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर डी। पहले नंबर सवाल का जवाब क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी हो गया। इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब इसके बाद मैं लेके आता हूं सेकंड नंबर क्वेश्चन पे। दूसरे नंबर क्वेश्चन को सभी लोग मिलकर के करेंगे और बताएंगे इसका जवाब क्या पॉसिबल हो। ये सेकंड क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, इसको बनाइए और इसका जवाब क्या होगा ये आप मुझे बताएंगे। दूसरे नंबर सवाल का जवाब क्या होगा ये आपको बताना है। सेकंड नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है कि 500 मीटर लंबी ट्रेन तिरसठ किलोमीटर पर आवर की चाल से चल करके समान दिशा में आ रही तीन किलोमीटर पर आवर की चाल से व्यक्ति को कितने समय में पार करेगी, ये आपको बता, ठीक है। अब देखिए यहां पे बात हो रहा है समान दिशा की बात हो रही है। 50 metre long train takes to cover a man going along with a speed 3 kilometre per hour. मतलब जिस दिशा में आदमी जा रहा है उसी दिशा में ट्रेन भी जा रही है, सेम दिशा की बात हो रही है, समान दिशा की बात हो रही है। यहाँ पे आप कह सकते हैं कि जा रहे कर दीजिए अगर कंफ्यूजन हो रही है आपको तो। समान दिशा में जा रहे तीन किलोमीटर पर आवर चाल की व्यक्ति को कितने समय में पार करेगी। जब आदमी और किसी व्यक्ति के बीच में, जब आदमी और किसी व्यक्ति के बीच में क्रॉसिंग होती है, जब कोई ट्रेन और किसी आदमी के बीच में क्रॉसिंग होती है तो उस समय आपको क्या मिलता है, तो रिलेटिव डिस्टेंस में केवल ट्रेन की लंबाई मिलती है। रिलेटिव डिस्टेंस में क्या मिलता है, तो केवल ट्रेन की लंबाई होती है। तो यहाँ पे क्रॉसिंग एक आदमी और एक ट्रेन के बीच में हो रही है, तो रिलेटिव डिस्टेंस बराबर में क्या होगा, रिलेटिव स्पीड और इनटू में क्या होगा, टाइम। तो रिलेटिव डिस्टेंस में क्या आएगा, ट्रेन की लंबाई आएगी, तो ट्रेन की लंबाई आ गई। रिलेटिव स्पीड में क्या आएगा, सेम डायरेक्शन में, तो दोनों की स्पीड का अंतर, तो दोनों की स्पीड का अंतर क्या आ गया साठ किलोमीटर में है, तो पाँच बटे अठारह से कर दिया मीटर पर सेकंड में, और इंटू क्या आ जाएगा, टाइम आ जाएगा। अब यहाँ पे सॉल्व करेंगे हम लोग तो जीरो से जीरो कट जाएगा, छः से तीन बार में जाएगा, पाँच से ये दस बार में जाएगा, तो तीन दहा के क्या हो गया तीस, तीस सेकेंड में जो है क्रॉसिंग हो जाएगी, यानी आदमी को ट्रेन जो है तीस सेकेंड में पार कर लेगी। ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया, सही जवाब हो गया दो नंबर सवाल का। दो नंबर सवाल का जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही जवाब होगा, इसको नोट कर लेंगे। इसमें कोई डाउट कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करेंगे। दो के बाद हम लोग आते हैं तीन नंबर क्वेश्चन पे, थर्ड नंबर सवाल पे आते हैं। तीन नंबर सवाल का जवाब क्या होगा ये बताइएगा।
लीजिए, ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन दोनों दोनों बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को बिल्कुल आराम से कीजिए और बताइए क्या जवाब होगा। दो ट्रेन एक दूसरे के विपरीत दिशा में चल रही है, 43 किलोमीटर पर आवर इक्यावन किलोमीटर पर आवर की चाल से। धीमी गति से चलने वाली गाड़ी तेज गति से चलने वाली गाड़ी में बैठे एक व्यक्ति, यानी आदमी, मतलब एक आदमी और ट्रेन के बीच क्रॉसिंग हो रही है, को 9 सेकंड में पार करती है, तो धीमी गति से चलने वाली रेलगाड़ी की लंबाई क्या होगी ये आपको बताना है। जब ट्रेन और आदमी के बीच क्रॉसिंग होता है तो रिलेटिव डिस्टेंस में हमेशा क्या मिलता है, तो ट्रेन की लंबाई मिलता है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि रिलेटिव डिस्टेंस बराबर में क्या होगा, रिलेटिव स्पीड, और इंटू में क्या होगा, टाइम, इंटू में क्या होगा, टाइम होगा। तो रिलेटिव डिस्टेंस में क्या मिलेगा, ट्रेन की लंबाई मिल जाएगी रिलेटिव डिस्टेंस में। रिलेटिव स्पीड में क्या होगा, रिलेटिव स्पीड में आपका क्या हो जाएगा, तो बात हो रही है किसकी, विपरीत दिशा की बात हो रही है, तो दोनों की स्पीड का सम हो जाएगा, दोनों को जोड़ेंगे, इक्यावन और तैंतालीस को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा चौरानवे, चौरानवे किलोमीटर पर आवर है, तो पाँच बटे पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई कर देंगे तो मीटर पर सेकंड में चला जाएगा। पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकंड में चला जाएगा। उसके बाद आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है कि क्रॉसिंग में टाइम कितना लगता है, नौ सेकंड का, तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया, नौ कर दिया। तो यहाँ से सॉल्व कीजिएगा तो जवाब आ जाएगा, ये दो बार में जाएगा, दो से कीजिएगा तो ये हो जाएगा चार और ये हो जाएगा सात, सात पचे पैंतीस का पाँच हो जाएगा, पाँचों का बीस और तीन कितना हो गया, तेईस हो गया। यानी ट्रेन की जो लंबाई होगी वो कितना आ जाएगी, दो सौ पैंतीस मीटर हो जाएगी। कितना होगा, दो सौ पैंतीस मीटर होगा। यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब होगा तीन नंबर सवाल का। तीन नंबर सवाल का जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट जवाब होगा थर्ड नंबर क्वेश्चन का। इसको नोट कर लेंगे। तीन के बाद हम लोग आते हैं चार नंबर क्वेश्चन पे, फोर नंबर सवाल पे। फोर नंबर सवाल का जवाब क्या होगा ये आप बताएंगे। चार नंबर क्वेश्चन का जवाब जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। दो रेलगाड़ी विपरीत दिशा में एक दूसरे की ओर चलकर आ रही है। यदि एक आदमी जो एक ट्रेन में बैठा है जिसकी चाल 80 किलोमीटर पर आवर है, दूसरे ट्रेन को 18 सेकंड में पार करता है, अगर दूसरी ट्रेन की लंबाई 1000 मीटर हो तो चाल क्या होगी ये आपको बताना है। यहाँ भी आदमी और ट्रेन के बीच में क्रॉसिंग हो रही है और ट्रेन की लंबाई दिया हुआ है 1000 मीटर, तो हमको बताना है कि उस ट्रेन की चाल क्या होगी। दो ट्रेन अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, एक ट्रेन इधर जा रही है और एक ट्रेन इधर आ रही है। तो एक ट्रेन जिसकी लंबाई 1000 मीटर है वो ट्रेन जो है दूसरे ट्रेन में बैठे आदमी को क्रॉस कर रही है, कितने सेकंड में, 18 सेकंड में। तो आपको बताना है कि जिस ट्रेन की लंबाई 1000 मीटर है उसकी चाल क्या होगी, उसकी स्पीड क्या होगी। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि रिलेटिव डिस्टेंस बराबर में क्या, रिलेटिव स्पीड और इनटू में क्या, टाइम लिख सकते हैं। रिलेटिव डिस्टेंस का मतलब क्या होता है, ट्रेन और आदमी के बीच क्रॉसिंग होती है तो ट्रेन की लंबाई आती है, तो ट्रेन की लंबाई क्या दिया, एक हज़ार मीटर, एक हज़ार मीटर। रिलेटिव स्पीड क्या होगा, विपरीत दिशा में दोनों की स्पीड का सम हो जाएगा। तो ये एक की स्पीड दिया हुआ है अस्सी और दूसरे की स्पीड हमको पता नहीं, इसको हमने क्या मान लिया, एक्स किलोमीटर पर आवर मान लिया। तो ये दोनों को ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स अब प्लस में अस्सी किलोमीटर पर आवर। इसको पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो मीटर पर सेकंड में हो जाएगा, और टाइम कितना दिया एटीन सेकंड, तो ये क्या हो गया, अठारह सेकंड हो गया। अब यहाँ पे करेंगे तो कैंसिल हो जाएगा, पाँच से करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच दूनी दस, ये दो सौ हो जाएगा। अब ये दो सौ अब बराबर में क्या हो गया, एक्स प्लस में अस्सी हो गया। एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस होगा तो एक सौ बीस किलोमीटर पर आवर। एक्स की यूनिट किसमें बना हमने, किलोमीटर पर आवर, तो जवाब भी किलोमीटर पर आवर में आएगा, ऑप्शन नंबर बी। चार नंबर सवाल का जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, ऑप्शन नंबर बी। तो चार नंबर सवाल का जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी 120 किलोमीटर पर आवर। इसको नोट कर लेंगे। ये सभी क्वेश्चंस पे आपकी बेहतर प्रैक्टिस होनी चाहिए। ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। अगर ऐसे क्वेश्चन को आप नहीं कर पा रहे हैं, इसका मतलब है कि आपकी रिवीजन नहीं है, और आपकी रिवीजन मैंने कई दफ़ा करा दी है, ठीक है। मंडे से हम लोग शुरुआत करेंगे, न्यू चैप्टर्स की शुरुआत करेंगे। कोई चैप्टर मैं आपके लिए शुरू करूंगा। ये लीजिए, एक ट्रेन जो 150 मीटर लंबी है, एक पोल को 15 सेकंड में पार करती है। दूसरी रेलगाड़ी जो समान लंबाई की है, विपरीत दिशा में 12 सेकंड में पार करती है, तो दूसरी रेलगाड़ी की चाल क्या होगी, ये आपको बताना है। एक ट्रेन जो 150 मीटर लंबी एक पोल को 15 सेकंड में पार करती है, तो हम इस ट्रेन की स्पीड निकाल सकते हैं। स्पीड बराबर क्या होगा, तो डिस्टेंस अपॉन में क्या हो गया, टाइम। ये क्या हो गया, 10 मीटर पर सेकंड हो गया। तो ट्रेन की चाल क्या होगी, 10 मीटर पर सेकंड। दूसरी रेलगाड़ी जो समान लंबाई की है, सेम लंबाई की है, विपरीत दिशा में 12 सेकंड में पार करती है, यानी एक दूसरे को दोनों ट्रेन क्या करते हैं, 12 सेकंड में पार करते हैं। तो दूसरी रेलगाड़ी की चाल क्या होगी, ये आपको बताना है। पहली रेलगाड़ी की आपको चाल पता है, दूसरी की पता नहीं है। तो दो रेलगाड़ी जब अपोजिट डायरेक्शन में क्रॉसिंग करते हैं तो यहाँ पे रिलेटिव डिस्टेंस बराबर क्या होता है, relative speed into time. Relative distance क्या आएगा, दोनों ट्रेन की लंबाई का सम, दोनों की लंबाई सेम है, इसकी 150 मीटर है, इसकी भी क्या है 150 मीटर है, इसकी 150 मीटर तो इसकी भी क्या है 150 मीटर है, दोनों को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, 300 मीटर हो जाएगा। रिलेटिव स्पीड क्या होगा, तो रिलेटिव स्पीड हो जाएगा आपको दूसरी रेलगाड़ी जो समान लंबाई की है विपरीत दिशा में 12 सेकंड में पार करती है, तो टाइम आपको दिया हुआ 12 सेकंड, 12 सेकंड, और आपको दूसरी ट्रेन की लंबाई पता नहीं है, पहले ट्रेन की लंबाई पता है कि 10 मीटर, तो दूसरी की लंबाई आपको पता नहीं है, आपने क्या मान लिया, एक्स मीटर मान लिया, उसको क्या मान लिया, एक्स मीटर मान लिया। अब इसको सॉल्व कीजिए, आपको जवाब मिल जाएगा। 12 से सॉल्व कीजिएगा तो 12 दूनी 24 हो जाएगा, 12 पच्चीस क्या होगा, 60 हो जाएगा।
तो 25 बराबर में क्या हो गया 10, और प्लस में क्या हो गया एक्स, एक्स बराबर क्या हो गया 15 मीटर पर सेकेंड हो गया। 15 मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर पर आवर में बदलना है। ये मीटर पर सेकेंड में क्यों आया? क्योंकि हमने मीटर पर सेकेंड में लिया हुआ है, तो जो हमने एक्स माना उसको भी मीटर पर सेकंड में ही माना, तो जवाब मीटर पर सेकंड में आ गया। किलोमीटर पर आवर में बदलने के लिए क्या करेंगे आप, गुना करेंगे अठारह बटे पाँच से, पाँच से कितनी बार में जाएगा, तीन बार में, अठारह तीन क्या हो जाएगा चौवन किलोमीटर पर आवर आपका क्या हो गया जवाब हो गया। जो ट्रेन होगी उसकी चाल क्या होगी चौवन किलोमीटर पर आवर, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब होगा फाइव नंबर क्वेश्चन का। फाइव नंबर क्वेश्चन का जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसको नोट करेंगे फटाफट से। पांच नंबर सवाल का जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। पांच के बाद हम लोग आएंगे छह नंबर क्वेश्चन पे, सिक्स नंबर सवाल पे आएंगे। तो पांच नंबर सवाल का जवाब क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही जवाब हो गया। पांच के बाद आइए छह नंबर क्वेश्चन पे, सिक्स नंबर सवाल पे आएंगे। लीजिए ये क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, इसको बनाइए और बताइए इसका जवाब क्या पॉसिबल है। ए और बी किसी काम को 10 और 12 और 15 और 10 दिन में कर सकते हैं। उन्होंने तीस हजार रुपये में कार्य करने का ठेका लिया, तो कुल राशि में से ए का हिस्सा कितना होगा ये आपको बताना है। कुल राशि में से ए का हिस्सा कितना होगा ये आपको बताना है। इस प्रश्न का जवाब क्या होगा आप मुझे कमेंट करके बताइए। इस प्रश्न का जवाब क्या होगा ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे फटाफट से। ए और बी किसी काम को क्रमशः पंद्रह दिन और तथा दस दिन में खत्म करते हैं, तो उन्होंने तीस हजार रुपये में एक कार्य करने का ठेका लिया, तो कुल राशि में से ए का हिस्सा कितना होगा ये आपको बताना है। कुल राशि में से ए का हिस्सा कितना होगा ये आपको बताना है। इसका जवाब क्या पॉसिबल है ये आप मुझे कमेंट करके बताएं। ए और बी किसी काम को क्रमशः पंद्रह दिन में और दस दिन में खत्म कर सकते हैं, ठीक है। ए और बी किसी काम को पंद्रह और दस दिन में खत्म कर सकते हैं। ए किसी काम को पंद्रह दिन में कर सकता है, बी उसी काम को जो है दस दिन में कर सकता है। एलसीएम लेंगे तो क्या होगा, तीस होगा। तो पंद्रह से दो बार में, दस से तीन बार में जाएगा। तो इसमें से सी का ए का हिस्सा कितना होगा ये बताना है। देखिए काम किस अनुपात में कर रहे हैं, दो और तीन अनुपात में कर रहे हैं। ए अगर दो करता है तो बी कितना करता है, तीन काम करता है। तो जिस अनुपात में काम करेंगे पैसा भी उसी अनुपात में बटेगा। ए का हिस्सा कितना होगा, दो होगा, किसमें से, तो टोटल पांच में से। किसका, तो जो भी पैसा दिया हुआ है, पैसा कितना दिया हुआ है, तीस हजार दिया हुआ है, तो तीस हजार कर दिया हमने। पांच से कितना हो गया, छः, ये हो गया छः हजार। छः दूनी क्या हो गया, बारह, यानी बारह हजार आपका क्या हो गया, जवाब हो गया। यानी इस प्रश्न का जवाब क्या होगा, twelve thousand, option number D. तो छह नंबर सवाल का जवाब क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी हो गया, इसको नोट करेंगे। सिक्स नंबर क्वेश्चन का जवाब क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी। तो ए के हिस्सा क्या होंगे, ए का हिस्सा भी बारह हजार रुपया हो जाएगा, ठीक है।
अब इसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उसको बनाइएगा। सात नंबर सवाल का जवाब क्या होगा ये आप मुझे बताएंगे। सेवन नंबर क्वेश्चन का जवाब क्या पॉसिबल है ये आपको बताना है। सात नंबर सवाल का जवाब क्या होगा ये आप बताइएगा जल्दी और जल्दी। ए किसी कार्य का एक बटे दो भाग पांच दिन में कर सकता है, बी उसी काम का दो तीन बटे पांच भाग नौ दिन में कर सकता है, तो सी जो है उसी काम का दो बटे पांच तीन भाग आठ दिन में पूरा कर सकता है। तो आपको बताना है कि तीनों मिल करके उस काम को कितना दिन में पूरा करेंगे, ये आपको बताना है। जल्दी से बताइए इस प्रश्न का जवाब क्या पॉसिबल है। फटाफट से पढ़ेंगे और बनाएंगे इसका जवाब क्या हो सकता है। देखिए ए किसी कार्य का एक बटे दो भाग पांच दिन में करता है, ए जो है उस पूरा काम को कितना दिन में करेगा, तो पलट के मल्टीप्लाई कर देंगे, पांच में दो बटे एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये दस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। दस दिन में काम क्या हो गया, पूरा हो गया। बी जो है उस काम को कितना दिन में पूरा करेगा, बी जो है उस काम को कितना दिन में पूरा करेगा, तो हम क्या करेंगे, नौ में पलट के मल्टीप्लाई कर देंगे, पाँच ऊपर जाएगा तीन नीचे जाएगा, तीन त्रिका नौ, पाँच तीन क्या हो गया, पंद्रह हो गया। पंद्रह दिन में काम क्या हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। पंद्रह दिन में काम क्या होगा, पूरा हो जाएगा। बी के बाद आपका क्या आ गया, सी आ गया। सी जो है पलट के मल्टीप्लाई करेंगे, तीन ऊपर दो नीचे, दो से करेंगे क्या हो जाएगा चार, चार तीन क्या हो जाएगा बारह, यानी बारह दिन में सी जो है उस काम को पूरा कर देगा। कितना दिन में पूरा कर देगा, बारह दिन में पूरा कर देगा। ठीक है, अब आपको बताना है कि तीनों मिलकर उस काम को कितना दिन में पूरा करेंगे। इसका एलसीएम लीजिएगा तो क्या होगा, साठ होगा। तो टोटल वर्क आपका क्या हो गया, साठ। दस से छह बार में पंद्रह चौका साठ और बारह पचे क्या हो गया, साठ। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ कि तीनों को इस काम को करना है, तो टाइम बराबर क्या होता है, वर्क, वर्क अपॉन में क्या हो गया, एफिशिएंसी हो गया, क्षमता तीनों की दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह चौका साठ, चार दिन में काम क्या होगा, पूरा हो जाएगा। यानी आपका जवाब क्या हो गया, चार दिन, यानी ऑप्शन नंबर डी। तो सात नंबर सवाल का भी जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये आपका बिल्कुल सही जवाब रहा। सात के बाद हम लोग आते हैं आठ नंबर सवाल पे। एट नंबर प्रश्न का जवाब क्या होगा ये आप मुझे बताएंगे। आठ नंबर सवाल का जवाब आपके स्क्रीन पे आ चुका है, जल्दी से कमेंट करेंगे और इसका जवाब क्या होगा ये आप बताएंगे। एट नंबर प्रश्न का जवाब क्या होगा। एक पुरुष एक लड़का को पांच दिन तक सात काम करने के लिए आठ सौ रुपये मिलते हैं, तो पुरुष की कार्य क्षमता लड़के की कार्य क्षमता की दो गुनी है, तो लड़का प्रतिदिन कितना कमाता है ये आपको बताना है। लड़का प्रतिदिन कितना कमाता है ये आपको बताना है। अब इस प्रश्न का जवाब क्या पॉसिबल है ये आप मुझे बताएंगे। आठ नंबर सवाल का जवाब क्या होगा आप फटाफट से कमेंट करके बताइए। एट नंबर प्रश्न का जवाब क्या होगा।
एक पुरुष एक लड़के को पांच दिन तक साथ काम करने के लिए आठ सौ रुपये मिलते हैं। एक पुरुष तथा एक लड़के को पांच दिन तक साथ काम करने के लिए आठ सौ रुपये मिलते हैं, तो पुरुष की कार्य क्षमता लड़के की कार्य क्षमता की दो गुनी है, तो लड़का प्रतिदिन कितने रुपये कमाता है ये आपको बताना है। ये इस प्रश्न का जवाब क्या होगा ये बताएंगे। एक पुरुष एक लड़के को पांच दिन तक साथ काम करने के लिए आठ सौ रुपये देते हैं। देखिए पुरुष की जो कार्य क्षमता है लड़के की कार्य क्षमता की दोगुनी है। पुरुष की जो कार्य क्षमता है लड़के की कार्य क्षमता की, बॉय के कार्य क्षमता की दोगुनी, एक करेगा तो ये दो करेगा, तो पैसा भी क्या होगा इसी अनुपात में बटेगा। तो मैं आपसे पूछूं कि लड़के का पैसा क्या होगा, तो आप बोलोगे सर बच्चे को जो पैसा मिलेगा एक पैसा मिलेगा टोटल तीन में से, किसका, तो आठ सौ रुपये का जितना उनको टोटल मिल रहा है। अब ये हो गया बॉय के हिस्से में, लड़के के हिस्से में इतना पैसा आएगा, लेकिन ये कितने दिन में आएगा, पांच दिन में आएगा, क्योंकि पांच दिन में टोटल पैसा मिला है। लेकिन हमको प्रतिदिन बताना है कि प्रतिदिन लड़का एक दिन में कितना कमाएगा, तो पांच दिन में इतना कमाएगा, तो एक दिन में कितना कमाएगा, पांच से डिवाइड करेंगे सोलह पचे अस्सी एक सौ साठ, एक सौ साठ में तीन से डिवाइड करेंगे तीन पचे पंद्रह, पंद्रह से कितना ज़्यादा है तीन, पंद्रह से एक ज़्यादा है तो दस हो जाएगा, तीन त्रिका नौ और एक बटे में क्या हो गया तीन। इतना रुपया जो है लड़का को एक दिन में मिलेगा, तिरपन से एक बटे तीन, यानी आठ नंबर सवाल का जवाब क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए हो गया। आठ नंबर सवाल का जवाब क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब हो गया। आठ के बाद हम लोग आते हैं नाइन क्वेश्चन पे, नौ नंबर सवाल पे। नौ नंबर सवाल का जवाब क्या होगा ये बताइएगा। लीजिए नाइन क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे कि दो ट्रेन की चाल का अनुपात तीन और चार है, विपरीत दिशा में आते हुए एक आते हुए दोनों किसी खंभे को तीन सेकंड में पार करते हैं, तो ज्ञात करें कि वो कितने समय में एक दूसरे को पार करेंगे, कितने समय में। देखिए यहाँ पे दो ट्रेन की चाल का अनुपात दिया, तो पहले को मान लीजिए कि तीन मीटर पर सेकंड है, दूसरे की चाल क्या हो जाएगी, चार मीटर पर सेकंड हो जाएगी, और विपरीत दिशा में आते हुए एक दूसरे को किसी खंभे को तीन सेकंड में पार करते हैं, तो पहले ट्रेन की लंबाई अगर मैं आपसे पूछूं तो तीन सेकंड में पार करती है और उसका स्पीड क्या है तीन, स्पीड और इंटू में क्या हो गया टाइम, तीन त्रिका नौ, नौ मीटर हो गया। दूसरे ट्रेन की मैं आपसे लंबाई पूछूं तो दूसरी ट्रेन की स्पीड क्या है चार, और कितना टाइम लेती है खंभे को पार करने में तीन, तो चार तीन क्या हो गया बारह, बारह मीटर हो गया। अब दोनों ट्रेन जो है एक दूसरे को विपरीत दिशा में आते हुए कितना देर में पार करेंगे ये आपको बताना है। तो रिलेटिव डिस्टेंस बराबर क्या होता है, रिलेटिव स्पीड और इंटू में टाइम। दोनों ट्रेन की लंबाई का सम, तो दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा इक्कीस हो जाएगा। स्पीड क्या होगा, दोनों की स्पीड का सम, तो दोनों को जोड़ेंगे चार तीन सात हो जाएगा और इंटू क्या हो गया टाइम, सात से करेंगे क्या हो जाएगा तीन, यानी टाइम बराबर क्या हो गया तीन सेकंड हो गया। तीन सेकंड में दोनों ट्रेन एक दूसरे को पार कर जाएंगी। ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, सही जवाब होगा नौ नंबर का। नौ नंबर सवाल का जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। नौ के बाद हम लोग आते हैं दस नंबर सवाल पे। दस नंबर सवाल का जवाब क्या होगा ये बताइएगा।
चलिए ये 10 नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका है, फटाफट से कमेंट करके आप सभी बताएंगे इसका जवाब क्या पॉसिबल है। 10 नंबर सवाल का जवाब आप सभी बताएंगे। 110 मीटर लंबी रेलगाड़ी 60 किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रही एक आदमी को ट्रेन की विपरीत दिशा में 6 किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रही है, पार करने में कितना समय लगेगा ये आपको बताना है। देखिए इसके पहले भी जो क्वेश्चन था ये थोड़ा सा डिफरेंट था, लेकिन कॉन्सेप्ट आपका क्या है, बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट है। तो जल्दी से बना करके बताइए इसका जवाब क्या होगा। 10 नंबर सवाल का जवाब क्या होगा ये आपको बताना है। फटाफट से बताएंगे इस प्रश्न का जवाब। 110 मीटर लंबी रेलगाड़ी 60 किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रही है। एक आदमी जो ट्रेन की विपरीत दिशा में 6 किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रहा है को पार करने में लगा समय क्या होगा ये आपको बताना है। तो विपरीत दिशा की बात हो रही है, ठीक है, ट्रेन और आदमी के बीच क्रॉसिंग हो रही है, तो रिलेटिव डिस्टेंस बराबर क्या होता है, रिलेटिव स्पीड और इनटू में क्या होता है, टाइम। रिलेटिव डिस्टेंस कितना होगा, 110 मीटर होगा, और दोनों की स्पीड का क्या होगा, सम अपोजिट में, दोनों को जोड़ेंगे क्या हो जाएगा, छियासठ। ये छियासठ किलोमीटर पर आवर है, पाँच बटा अठारह से करेंगे तो मीटर पर सेकंड होगा, और क्रॉसिंग में टाइम कितना लगता है ये आपसे पूछा गया है, टाइम दे दिया हमने आपको। ये क्या हो जाएगा, ये 11 से 6 बार में, 11 से 1 बार में 10 हो गया, 2 से करोगे ये 5 बार में जाए, सॉरी 5 से कितनी बार में, 2 बार में जाएगा, 5 से कितनी बार में, 2 बार में जाएगा, 6 से कितनी बार में, 6 से ये 3 बार, 6 से 3 बार में जाएगा, 6 तरीका 18, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे 3 दूनी क्या हो गया 6, 6 सेकंड आपका क्या हो गया जवाब हो गया। तो क्रॉसिंग में टाइम कितना लगेगा, 6 सेकंड का लगेगा, ऑप्शन नंबर बी। तो 10 नंबर सवाल का जवाब क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही जवाब है। तो इसका जवाब क्या हो गया एक बार फिर से देख लीजिएगा। ट्रेन की लंबाई दिया है उसको लिख दिया, अपोजिट की बात हुई विपरीत तो दोनों की स्पीड का सम कर दिया, मीटर पर सेकंड में चेंज कर दिया, और पार करने में समय बताना, टाइम बताना है। 11 से कितनी बार में, 10 बार में, 6 बार में, 6 त्रिका अठारह हो गया, 5 दूनी 10 हो गया, 3 दूनी क्या हो गया 6, 6 सेकंड आपका क्या हो गया जवाब हो गया। एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क में देता हूं, ये क्वेश्चन आप खुद करके लाएंगे और मुझे बताएंगे इसका जवाब कमेंट सेक्शन में कि इसका जवाब क्या पॉसिबल है। इसका जवाब आप सभी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि इसका जवाब क्या पॉसिबल है। आप सभी को करके बताना है इस प्रश्न का जवाब क्या हो सकता है। तो आज के सेशन को हम लोग यहीं पे कंप्लीट करेंगे। तो आज के सेशन को हम लोग यहीं पे कंप्लीट करेंगे और फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में, और वहां पे हम लोग और क्वेश्चंस को करेंगे और फिर आपकी न्यू चैप्टर्स बहुत जल्द शुरू करूंगा मैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय Examपुर, कर विजय Examपुर।